शीलम परम भूषण चरित्र ही सबसे बड़ा आभूषण है यह शब्द लाल बहादुर शास्त्री नैशनल अकाडमी ओफ एड्मिस्टेशन की एक दिवार पर लिखे हैं जिसे पढ़ कर सारे ओफिसर्स ट्रेनी अपनी ट्रेनिंग शुरू करते हैं उत्राखंड के मसूरी में बसी इस अकाडमी में ओफिसर्ट्रेनी इस के लिए सबी जरूरत की सुवदाय उपलब्द होती हैं UPSC-CSE एस्पिरेंट्स सालों के कड़े परिश्टम की सफलता के बाद लबासना आते हैं और ओफिसर्ट्रेनी बंगते हैं UPSC-CSE की तैयारी करने वाले एस्पिरेंट्स की मन में इस जगह को जानने की बड़ी उत्सुकता होती हैं तो आईए चलिए हमारे साथ एक सफर पर लबासना के एक कैंपस के एक सबसे एहमनिस हैं तो ये है संपूर्ण आनंद ओडिटोरियम जो की लबासना कैंपस का सबसे बड़ा ओडिटोरियम है और लबासना के सबसे उचे पॉइंट पर वनिये किमारत है इस ओडिटोरियम में 400 से ज्यादा लोग बैठ सकते हैं ओफिसर ट्रेनीज के लिए होने वाले सभी कल्चरल प्रोग्राम्स जैसे की फिल्म स्क्रीनिंग, फेस्टिबल सेलिब्रेशन यहीं होते हैं गेस्स जो की लबासना आते हैं वो ओफिसर ट्रेनीज को यहीं अड्रेस करते हैं तो अब आईए देखते हैं कि officer trainees कहां रहते हैं और उनके रहने के लिए क्या facilities दी जाती है यह रस्ता monastery hostel की तरफ जाता है monastery hostel लबासना campus का सबसे नया hostel है यहां differently able लोगों के लिए एक lift है और दूसरी तरफ सीडिया है सुबह के वक्त यहां के नजारे की बात ही कुछ और होती है इस तरफ से आप sunrise point देख सकते हैं यहां है hostel का entrance इस hostel की building में कुल मिलाकर 5 floors है hostel की campus में आप देख सकते हैं कि presidential board room, gym, reception, lounge area, rooms और संपूर्न auditorium सब कुछ मौजूद है यह है director's wall लबाचना के इतिहास में अब तक के सारे directors की तस्वीर यहां मौजूद है भारत के प्रधान मंदरी 2017 में जब लबाचना आये थे यह उस वक्त की कुछ यादगार तस्वीर है नीचे एक तस्वीर officer trainees के साथ भी है 1970 से लेकर अब तक की officer trainees की सारी batches की तस्वीर हैं इस corridor के दीवार की दोनों तरफ लगी हुए यह है hostel का जिन अपने busy schedule में खुद को fit रखने के लिए officers के कमरों के पास ही सारे equipment रखे गए इससे वो अपनी physical और mental fitness का खयाल रख पाते हैं तो चलिए अब चलते हैं officer trainees के room दूर पर यहां कपड़ों के लिए cupboard, TV, iron और ज़रूरत की सभी चीज़े मौझूद है यहां table और chair पर officer trainees अपनी तयारी comfortably कर सकते हैं दो officer trainees एक कमरा आपस में अक्सर share करते हैं officer trainees बालकनी से यह खूपसूरत नजारा देखकर खुद को refresh कर सकते हैं तो यह थी officer trainees के room की एक जड़ा उमीद है आपको यहां का infrastructure देखकर और प्रेड़ना मिली होगी और अब आप दुगनी लगन के साथ महनत करेंगे हम आशा करते हैं कि आप भी इस hostel का हिस्सा जल्दी बनेगे ऐसे और वीडियोज देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अपने एस्पिरेंट दोस्तों के साथ शेयर करें